नमस्कार दोस्तों, Car Music Hub में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं PreetDubey आज आपके लिए लेके आया हूं मैक्सलिंक का Oval Speaker. गाइज ये स्पीकर जो है वो सिंगल है, जबकि मार्केट में जो कंपनियां Oval Speaker बेचती हैं वो पेयर बायस बेचती हैं। अब गाइज ये स्पीकर की क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त होने वाली है। जो साउंड की क्वालिटी है वो कहीं ना कहीं कॉम्पिटिट करेगी जो पेयर बेचते हैं लोग उससे। मीन्स एक Oval Speaker मैक्सलिंक का अनदर कंपनियों के दो Oval Speaker के बराबर साउंड क्वालिटी आपको मैनेज करके देगा। तो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं क्या है ऐसा इसमें डिफरेंट मार्केट से जो एक स्पीकर के साथ कंपनी चैलेंज करती है कि आपको अच्छी साउंड की क्वालिटी मिल जाएगी। तो सबसे पहले करेंगे अनबॉक्सिंग और साथ ही साथ गाइज मैंने इस कार के अंदर जो मेरी 2020 Kwid Rxl है इसमें बहुत सारी चीज़ें अपग्रेड की हैं, तो उसके लिए आपको हमारी प्लेलिस्ट चेक करनी पड़ेगी 2020 Kwid Rxl review, जिस पे मैं बहुत सारे रिव्यू भी कर रहा हूँ और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको जेन्युइन तरीके से देखने को मिल जाएंगी। और मैक्सलिंक की भी मैंने एक प्रोडक्ट प्लेलिस्ट बनाई है जहाँ पे मैं Testing रिव्यू कर रहा हूँ, तो आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए आज करते हैं सबसे पहले इस प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग, उसके बाद फिर मैं खुद ही इसमें फिटिंग करूंगा। प्रॉपर आपको जो है साउंड की क्वालिटी सुनाने वाला हूं आज मैक्सलिंक के Oval Speaker की। ये है आपका Oval Speaker का बॉक्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे, और इसका मॉडल नंबर है ML-GT6900। और इसकी पैकिंग अगर आप देखेंगे तो काफ़ी सॉलिड पैकिंग मिलेगी। अब अंदर की तरफ चलते हैं तो देखते हैं क्या इसमें यूनिक है और कैसे ये कॉम्पिटिट करेगा, कैसे ये बराबर है दो Oval Speaker के। मीन्स अगर आप एक Oval Speaker भी लगाते हैं मैक्सलिंक का तो आपको पर्याप्त साउंड की क्वालिटी मिल जाएगी। एंड ये 300 what peak power में 150 RMS power के साथ आपको मिल जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे मेंशन है की फीचर्स में इसके। तो अभी हम क्या करते हैं, इस बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं इस प्रोडक्ट की क्वालिटी क्या है। तो ये देखिए, मैं बॉक्स को करता हूँ ओपन।
तो सबसे पहले बॉक्स में से निकालता हूँ मैं स्पीकर, फिर आपको बताता हूँ कि क्या है इस प्रोडक्ट के अंदर यूनिक, जो कि और कंपनियों के पास या और जो भी प्रोडक्ट चल रहे हैं मार्केट में उनसे डिफरेंट ये प्रोडक्ट है। तो ये देखिए, मैं निकालता हूँ इसको। सबसे पहले इस स्पीकर का गाइस जो बेस है, आप देखेंगे जो बास्केट है चारों तरफ, ये है एल्यूमिनियम की, जो कि काफ़ी महंगा होता है। और साउंड की बात करते हैं तो साउंड की क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त होगी, क्योंकि मैग्नेट जो है वो भी काफ़ी हैवी है। और यहाँ पे आप देखेंगे फिनिशिंग भी बहुत ज़बरदस्त है। और अगर आप वायरिंग कनेक्शन की बात करते हैं तो यहाँ पे लॉक दिया गया है प्रॉपर, यहाँ पे आप वायर को लॉक कर सकते हैं जैसा कि बूफर में होता है। और ये भी ब्रास का है, कॉपर नहीं है। तो ब्रास में जो फ्लो रहता है वो काफ़ी अच्छा रहता है करंट का, तो मतलब आउटपुट जो है कम्प्लीटली इसको मिलेगा। और ये किसी भी लोकल प्लेयर के साथ, कोई भी स्टीरियो हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, आप हाई लो या मिड पे इसको चलाएंगे तो इसकी जो वॉल्यूम है, जो आवाज़ है, वो बिल्कुल फटेगी नहीं, बहुत क्लियर कट साउंड आपको सुनाई देगा। और ऊपर से देखेंगे तो इनबिल्ट इस पर जो कवर है वो इनबिल्ट उसमें कनेक्ट है, मतलब ये हटेगा नहीं, रिमूव नहीं होगा। जैसा कि Oval Speaker में अलग से जाली आती है वो नहीं है। मैक्सलिंक ब्रांड का यहाँ पे लोगो मिलेगा और प्रॉपर आप देखेंगे प्रोडक्ट भी काफ़ी हैवी है, ज़बरदस्त क्वालिटी में आपको ये मिलेगा। एंड अभी हम इसको चलाएंगे तो साउंड क्वालिटी भी आप देख पाएंगे। और ये नाइन इंच ओवल है तो आप इसको कार के पीछे साइड जो ट्रे लगाते हैं उसमें भी लगा सकते हैं। और दो स्पीकर अगर आप लगा देते हैं ट्रे में तो आपको कुछ और लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए कंप्लीट आपका हो गया Oval Speaker. ये रहा वारंटी कार्ड। तो चलिए चलते हैं और करते हैं इसकी वायरिंग, फिर देखते हैं।
ये चीज़ है इम्पीडेंस कंट्रोलर बोलते हैं इसको, तो इसको भी लगाएंगे।
गाइज सिंपली हम इसको कनेक्ट कर रहे हैं, आप देखेंगे यहाँ स्टीरियो के साथ, जो कि आफ्टर मार्केट एंड्रॉयड स्टीरियो है, और इसका वीडियो भी बनाया है मैंने इंस्टॉलेशन का, तो देख सकते हैं आप वो भी। अभी हम क्या कर रहे हैं, देखो इसमें सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगी ये देखिए वायर कनेक्टिविटी के लिए जो चीज़ ये लॉक दिए गए हैं बड़े प्यारे लग रहे हैं और बहुत ईजीली आप इनको कनेक्ट कर पाएंगे। देखना ये देखिए ये आपका वायर यहाँ पे लॉक हो चुका है, तो काफ़ी अच्छा ये है कि आप प्रॉपर इसको जो है अगर आप फिट कर रहे हैं तो आपको परेशानी नहीं होगी कोई भी इसको लगाने में, क्योंकि जहाँ पे हम वायरिंग को वैसे कनेक्ट करते हैं नॉर्मली तो वहाँ पे क्या होता है वायर लूज़ वगैरह रह जाता है। यहाँ पे आप देखेंगे प्रॉपर आपका वायर कनेक्ट हो चुका है। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, यहाँ से सिंपली इसकी Testing कर लेते हैं कि जो स्टीरियो का आउटपुट है वो इस तक आ रहा है या नहीं। फिर ये वायरिंग मैंने प्रॉपर अंदर कर रखी है और यहाँ से निकल के आप देखेंगे ये देखिए यहाँ से नीचे आके और इस ड्राइवर सीट की तरफ आपकी नीचे वायरिंग आ जाएगी। सब कुछ मैं इन इनसाइड करूँगा, आपको बिल्कुल वायर दिखेगा नहीं। और फिर देखते हैं इसकी Testing.
तो गाइस प्रॉपर फिटिंग हो चुकी है, वायरिंग भी मैंने कर दी है, स्टीरियो भी सही से स्टेबल कर दिया है डैशबोर्ड पे। अब ये है स्पीकर गाइस, और हमारा जो अंडर सीट सबवूफर है उसकी आरसी केबल मैंने निकाल दी है, जैसे कि आपको मैं प्रॉपर इस Oval Speaker का साउंड सुना पाऊँ। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ से वॉल्यूम देता हूँ और प्ले करता हूँ म्यूज़िक।
तो गाइज़ मैंने इसको लगाया है सीट के नीचे, आप इसको ट्रे पे भी लगा सकते हैं। और अगर आपने दो Oval Speaker लगा दिए तो I think मुझे नहीं लगता कि आपको बूफर की या सब बूफर की या अंडर सीट सब बूफर की ज़रूरत पड़ेगी। वैसे मैंने इस कार में दोनों चीज़ें लगाई हैं और दोनों का एक एक्सपीरियंस मैं जानना चाह रहा था और क्या है मैक्सलिंक की क्वालिटी ये भी पता चला मुझे कि वाकई बहुत प्रीमियम क्वालिटी के प्रोडक्ट ये बनाते हैं। मैंने अपनी कार में मैक्सिमम मैक्सलिंक के प्रोडक्ट लगाए हैं, जैसे कि मैं अभी कार चार्जर भी लेके आने वाला हूँ, वो भी मैक्सलिंक का ही लाऊंगा, क्योंकि ये प्रोडक्ट जब मुझे इतनी अच्छी क्वालिटी में मिल रहे हैं तो मुझे लगता है कि सारे प्रोडक्ट ही इनके बेस्ट होंगे। बाकी इनके सारे प्रोडक्ट की Unboxing Testing मैं अपने इस चैनल पे करूंगा, तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड बेल आइकन को प्रेस करिए, जिससे कि आपको जेन्युइन प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग, रिव्यू एंड टेस्टिंग देखने को मिल जाए। बहुत सारी प्लेलिस्ट हैं, अगर आप चैनल पे आएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि प्लेलिस्ट के हिसाब से मैं वीडियोस बनाता हूं, तो आपको हंड्रेड टेन परसेंट जेन्युइन प्रोडक्ट की एक तो नॉलेज होगी, दूसरा एक एक्सपीरियंस आपको पता चलेगा कि मेरा क्या एक्सपीरियंस है, क्योंकि मेरी ये पहली कार है तो मैं चाहता हूँ कि अपनी कार में प्रीमियम चीज़ें ही लगाऊं। तो कैसा लगा वीडियो प्लीज़ बताइए। एंड गाइज अगर हम प्राइस की बात करते हैं तो प्राइस मैं दे देता हूं डिस्क्रिप्शन में, और एमआरपी ही मैं दे सकता हूं, क्योंकि देखिए प्राइस एमआरपी से क्या वो आपको प्रोवाइड करा रहे हैं या किस डीलर से आप ले रहे हैं और क्या कंपनी की पॉलिसी है, क्या कंपनी का ऑफर है, वो आपको देखना पड़ेगा नियर कार एसेसरी शॉप पे जाके। बाकी मैक्सलिंक के जो प्रोडक्ट हैं वो आपको सिर्फ अपने नियर कार एसेसरी शॉप पे ही मिल सकते हैं, मेरे थ्रू या किसी और के थ्रू आप ऑनलाइन वगैरह ये नहीं खरीद सकते। ये इनकी क्वालिटी ऐसी है कि जो डीलर के पास मटेरियल जाता है वही बेचते हैं, वहीं से आपको सर्विस मिलेगी। कुछ आपको नहीं करना है, सिर्फ नियर कार एसेसरी शॉप पे जाके विजिट करना है और मॉडल नंबर बताना है, जो कि मैं हर वीडियो में बता ही देता हूँ मोस्टली जो प्रोडक्ट अनबॉक्स करता हूँ उसका। तो कैसा लगा वीडियो प्लीज़ बताइए and thank you very much for watching my video. देखते रहिए Car Music Hub, यहाँ मिलेगा सब।